हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही शानदार जानकारी देने वाला हूँ, क्योंकि काफ़ी मेरे कमेंट्स आते हैं, वो जानना चाहते हैं कि एक मकान बनाने में कितना लागत आ जाती है, कितना खर्चा आ जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, पहला तो ये है कि मकान अपने अकॉर्डिंग बनाया जाता है, आपका जो बजट है कोशिश करते हैं कम बजट है तो उसी के अंदर वो चीज़ें आ जाएं, और बजट ज़्यादा है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें करा सकते हैं उसके अंदर। लेकिन एक कॉमन चीज़ मैं आज आपको बता देता हूँ, जैसे कि दो चीज़ बहुत इम्पोर्टेंट रहती हैं, सरिया, ईंटें और एक सीमेंट। ये तीन चीज़ काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहती हैं, क्योंकि अगर आप स्ट्रक्चर बना लेंगे मकान का तो फिनिशिंग में तो आप चाहे कितना भी पैसा लगा दीजिए कम है। मेन जो होता है ईंटें, सरिया और सीमेंट रहता है। तो दोस्तों इन तीन चीज़ों में कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, अच्छी क्वालिटी का ही प्रोडक्ट ईंटें, सरिया और सीमेंट इस्तेमाल करें, क्योंकि यही आपके स्ट्रक्चर को मजबूती देने वाला है दोस्तों। बाकी दोस्तों मकान का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो जाने के बाद इंटीरियर में तो आप जितना पैसा लगा दें उतना कम है, तो वो चीज़ आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग देखनी है। जैसे कि फॉल सीलिंग है दोस्तों, फॉल सीलिंग अगर आप चाहें, बजट कम है तो आप चाहें तो केवल ड्राइंग एरिया में करा सकते हैं, बजट आपका ठीक ठाक है तो आप बाकी कमरों में भी करा सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों एक एरिया का अगर आप निकालते हैं बजट तो 25 से तीस हज़ार रुपये एक कमरे का पड़ता है फॉल सीलिंग का खर्चा। तो वो आप देख सकते हैं, अगर आपको तीन कमरे कराने हैं तो लगभग एक लाख रुपए तक का खर्चा आ जाता है फॉल सीलिंग में। बाकी आप चाहें तो केवल अपने ड्राइंग एरिया में करा सकते हैं, जिससे कि मोस्टली लोग आकर ड्राइंग एरिया में बैठते हैं तो खूबसूरत लगे, तो आप बजट कम है तो केवल ड्राइंग एरिया में भी फॉल सीलिंग करा सकते हैं। बाकी दोस्तों मेन चीज़ें आती हैं लकड़ी। लकड़ी की क्वालिटी जो आप इस्तेमाल करते हैं मोस्टली किचन में इस्तेमाल की जाती है जब हम कैबिनेट्स बनाते हैं। और टंकियों की क्वालिटी, तो टंकी की क्वालिटी केवल हमेशा जो टैप्स लेते हैं आप अच्छी क्वालिटी का टैप्स ही लें। और ये जो आप ग्रेनाइट देख रहे हैं लगभग सौ रुपये नब्बे से स्टार्ट हो जाता है और सौ, एक सौ बीस तक, डेढ़ सौ रुपये वाला भी चल रहा है आजकल, तो आप उस तरह का ग्रेनाइट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्विचेस में आप देख पा रहे हैं दोस्तों, आ, एंकर के स्विच आप यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के स्विच होते हैं एंकर के। तो ये सारी चीज़ें आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग देखनी है। और बाकी दोस्तों इस वक्त अगर आप चौखट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो जिन इन क्षेत्रों में दीमक का खतरा है तो वहाँ पे आप लोहे की चौखट का इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी जो लोहे का रेट है अस्सी रुपये के आसपास रहने वाला है।
सरिये का रेट भी आप देखेंगे तो लगभग साठ रुपये के आसपास रहेगा और लोहे के जो पाइप हैं उसका अस्सी के आसपास रेट रहने वाला है। बाकी बोर्ड्स की बात आती है जो आप अपनी अलमारी में लगाते हैं तो बोर्ड्स दो तीन तरह के बोर्ड्स आते हैं, नब्बे रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं। इससे कम में भी स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी के बोर्ड्स नब्बे से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक जाते हैं। तो आप उसके अकॉर्डिंग बोर्ड्स ले सकते हैं, फ्लश डोर ले सकते हैं। और इसमें आप अपने अकॉर्डिंग चेंजेस, जैसे कि ये आप देख सकते हैं टी पत्ती आजकल काफ़ी ज़्यादा चल रही है तो वो इस्तेमाल की गई है। आप चाहें तो केवल लेमिनेट भी लगवा सकते हैं, तो वो ही काफ़ी अच्छा लुक दे देता है दोस्तों। और प्रॉपर वेंटिलेशन का ख्याल रखें मकान के अंदर, क्योंकि मकान में वेंटिलेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो गैस बनती है, अगर गैस रिलीज़ नहीं होगी तो वो दीवारें चटका सकती है। तो प्रॉपर ध्यान रखें वेंटिलेशन का। और टंकियों में या फिर शावर में, इन चीज़ों में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, क्योंकि दोस्तों ये लाइफ टाइम वाली चीज़ें होती हैं, एक बार लगाई जाती है। और दोस्तों आप अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करेंगे तो मोस्टली ख़राब भी ईज़िली नहीं होती हैं। बाकी दीवारों पे आप चाहें तो पेंट करा सकते हैं, आजकल वॉलपेपर चल रहे हैं, वॉलपेपर करा सकते हैं आप। बहुत सारे ऑप्शन मार्केट में अवेलेबल हैं। और नीचे आप टाइल चाहें तो टाइल लगा सकते हैं या फिर मार्बल लगवा सकते हैं। मार्बल अगर आप चाहें तो जो नॉर्मल मार्बल है वो चालीस रुपये से स्टार्ट हो जाता है। टाइल की बात करें तो जो एक बॉक्स आता है टाइल का वो भी लगभग चार सौ पाँच सौ रुपये से स्टार्ट हो जाता है। तो वो चीज़ें आपको अपने बजट के अकॉर्डिंग देखनी है। अगर हम एक काउंट करें, एक रैंडम हम आपको कैलकुलेशन बताएँ तो पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट का खर्चा लगभग आ जाता है एक अच्छा मकान बनाने में। पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट है। जैसे कि अगर आप ये सौ गज का मकान है और नौ सौ स्क्वायर फीट होता है सौ गज के अंदर, तो सौ नौ सौ इंटू पंद्रह सौ आप कर सकते हैं, उससे आपकी कैलकुलेशन निकल जाएगी। ऐसी पचास गज का देखोगे तो साढ़े चार सौ स्क्वायर फीट होता है, तो साढ़े चार सौ इंटू पंद्रह सौ, तो इस खर्चे में आपको मोटा मोटी सब कुछ इंक्लूड हो जाता है। यहाँ तक कि जो काम करने वाले लोग हैं उनका भी खर्चा इसमें इंक्लूड रहता है। तो पंद्रह सौ रुपये में एक अच्छा मकान बनकर तैयार हो जाता है। तो आप कोई भी मकान का अगर कैलकुलेशन निकालना चाहते हैं तो उसका स्क्वायर फीट मल्टीप्लाई बाय पंद्रह सौ कर सकते हैं, उससे आपका टोटल खर्चा आ जाएगा। बाकी दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी है, कुछ आपके काम की चीज़ बताई गई है, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें।